देश भर में कोरोना वायरस की वजह से लॉकडाउन जारी है। इस लॉकडाउन के तीसरे चरण में हर रोज प्रवासी मजदूरों की मौत की खबरें सामने आ रही हैं। इसी बीच शनिवार को उत्तर प्रदेश की Auraiya जिले से एक बड़ी खबर सामने आई। दरअसल यहां प्रवासी मजदूरों से भरा डीसीएम ट्रक, जिसे एक ट्रॉली ने टक्कर मार दी। इस हादसे में करीब तेईस मजदूरों की मौत हो गई, जबकि पंद्रह अन्य गंभीर रूप से घायल बताए जा रहे हैं। सभी घायलों के पास ही के एक अस्पताल में भर्ती कराया गया है। वहीं हादसे की जानकारी मिलते ही जिला प्रशासन मौके पर पहुंच गया। जानकारी के अनुसार डीसीएम सड़क पर खड़ी थी, तभी अचानक ट्रक ने उसमें टक्कर मार दी। Auraiya की एसपी सुनीति सिंह और कई थानों की पुलिस मौके पर मौजूद है। पुलिस राहत और बचाव कार्य में जुटी है। बता दें कि घायलों को कानपुर के हेलट अस्पताल में भर्ती कराया गया है। इस हादसे को देखते हुए कहा जा रहा है कि मरने वालों की संख्या बढ़ भी सकती है। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि इससे पहले महाराष्ट्र, मध्य प्रदेश और उत्तर प्रदेश में भी बड़े हादसे हो चुके हैं। इन हादसों में कई सारे मजदूरों की जान गई थी। उत्तर प्रदेश के Auraiya में हुए सड़क हादसे में मजदूरों की मौत के बाद राजनीति शुरू हो गई। राज्य के पूर्व मुख्यमंत्री अखिलेश यादव ने इस घटना को हत्या बता दिया, तो वहीं कांग्रेस की राष्ट्रीय महासचिव प्रियंका गांधी ने भी इसको लेकर योगी सरकार पर निशाना साधा है। इसके बाद मुख्यमंत्री yogi adityath एक्शन में आ गए हैं। मुख्यमंत्री yogi adityath ने आगरा और मथुरा बॉर्डर से संबंधित थाना अध्यक्षों को निलंबित करने का आदेश दिया है। साथ ही मथुरा के वरिष्ठ पुलिस अधीक्षक और पुलिस अधीक्षक के अलावा आगरा जोन के आईजी और एडीजी से भी इस मामले में स्पष्टीकरण मांगा है। इतना ही नहीं, सीएम योगी ने दोनों क्षेत्र के क्षेत्राधिकारियों को भी स्पष्टीकरण देने के निर्देश दिए हैं। इधर हादसे का शिकार हुए डीसीएम और ट्रक को जब्त करने के साथ ही दोनों वाहनों के मालिकों के खिलाफ केस दर्ज कर आदेश दिया गया है। सीएम ने सीमावर्ती जिलों के जिलाधिकारियों को निर्देश भी दिए हैं कि पहले जिन 200 बसों का इंतजाम करने का आदेश दिया गया था, श्रमिकों को उन्हीं बसों से घर भेजा जाए। गौरतलब है कि Auraiya में हुए हादसे में 24 मजदूरों की जान चली गई, वहीं 15 मजदूर गंभीर रूप से घायल हो गए। मुख्यमंत्री yogi adityath ने जान गंवाने वाले मृतकों के परिजनों को दो दो लाख, घायलों को पचास हजार रुपए की सहायता राशि देने का भी ऐलान कर दिया। कांग्रेस महासचिव ने लिखा कि Auraiya की हृदयविदारक घटना ने एक बार फिर ये प्रश्न उपस्थित कर दिया कि आखिर सरकार क्या सोचकर इन मजदूरों के घर जाने की समुचित व्यवस्था नहीं कर रही है। प्रदेश के अंदर मजदूरों को ले जाने के लिए बसें क्यों नहीं चलाई जा रही है। उन्होंने सरकार पर आंख मूंदे रहने का आरोप लगाते हुए कहा कि या तो सरकार को कुछ दिख नहीं पा रहा है या वो देखकर अनजान बनी हुई है। क्या सरकार का काम सिर्फ बयानबाजी करना ही रह गया है?
Subscribe our channel and press the bell icon for more updates.